Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन पर ब्रेक लगाए जाने के बाद फाउंडर्स के मन में कई तरह के सवाल उत्पन्न हो रहे हैं। Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को कब स्टार्ट किया जाएगा, कब हम ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन को बाय करेंगे और कब हमें ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज सेल करने का कमीशन मिलेगा, कब हमारी अर्निंग स्टार्ट होगी। जब से Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रोका गया है तब से ऐसा लग रहा है कि पूरे ONPASSIVE में ब्रेक लग गया है। ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज सेल नहीं हो रहा है, फाउंडर्स की अर्निंग रुक गई है, जिन फाउंडर्स को अर्निंग आने वाला था उस पर ब्रेक लगा हुआ है। कुछ फाउंडर के बैंक अकाउंट में रकम आने वाला था, कुछ फाउंडर्स को ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज सेल करने का कमीशन मिलने वाला था। इन सभी पर अभी ब्रेक लगा हुआ है और जब तक Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन शुरू नहीं हो जाता है तब तक इन सभी पर ब्रेक लगा हुआ रहेगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को कब शुरू किया जाएगा और पेमेंट ऑप्शन को शुरू करने में इतना समय क्यों लग रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को जारी करने के लिए, पेमेंट ऑप्शन को रिलीज करने के लिए तीन तीन कंपनियां लगी हुई है, जिसमें सबसे पहले नंबर पर है ONPASSIVE। ONPASSIVE अपने तरीके से पेमेंट ऑप्शन को मैनेज करने में लगी हुई है, लेकिन ONPASSIVE के पास इंटरनेशनल पेमेंट ऑप्शन को एक्सेप्ट करने का वो नहीं है, इसलिए ONPASSIVE ने अपने पेमेंट ऑप्शन को मैनेज करने के लिए किसी दूसरे कंपनी को मैनेजमेंट करने के लिए दिया, जिसके बाद उस कंपनी द्वारा कुछ दिनों तक Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रिलीज किया गया। लेकिन जिस तरह से उस कंपनी ने अपने पेमेंट ऑप्शन को रिलीज किया उसमें कई तरह का टेक्निकल इशू देखने को मिला। यदि आपने Ecosystem में पहले किसी तरह का ट्रांजैक्शन किया होगा तो आपको मालूम होगा कि पेमेंट करने के बाद किस तरह का टेक्निकल इशू हमें देखने को मिलता था। कुछ ट्रांजैक्शन में बैंक से रकम कट जाता था लेकिन वह ट्रांजैक्शन पेंडिंग दिखाता था, और कुछ ट्रांजैक्शन में बिना बैंक से रकम कटे ही वह ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाता था। इस तरह से कई ट्रांजैक्शन इशू उस समय देखने को मिलता था। कंपनी द्वारा भरोसा दिया जाता था कि इसे बहुत जल्द ठीक कर दिया जाएगा, लेकिन तय समय पर कंपनी द्वारा उस इशू को सोल्व नहीं किया गया। कंपनी के ढीले बर्ताव को देखते हुए Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रिलीज करने के लिए दूसरे कंपनी को लाया गया और अब Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रिलीज करने के लिए दो दो कंपनियां लगी हुई है। और Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रिलीज करने के लिए जो दूसरी कंपनी को लगाया गया है उस कंपनी ने दो हफ्ते का समय मांगा है। उस कंपनी द्वारा यह कहा गया है कि दो हफ्ते के अंदर Ecosystem में बिना किसी इशू को पेमेंट ऑप्शन को रिलीज कर दिया जाएगा। और इसका मतलब यही है कि Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को शुरू होने में अभी दो हफ्ते लगने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि जब हम किसी दूसरे के भरोसे रहते हैं तब समय पर कोई काम नहीं हो पाता है, और यही वजह है कि Ecosystem में पेमेंट ऑप्शन को रिलीज करने में इतना समय लग रहा है।
इसलिए ज़िंदगी में आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखना है कि किसी भी चीज़ के लिए जल्दीबाजी नहीं करना चाहिए। जो देर से आता है वह दुरुस्त आता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।